Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपनी economics की बुक indian economy में चैप्टर सेकंड indian economy 1950 टू 1990 को कंटिन्यू करेंगे। लास्ट वीडियो में हमने green revolution के बारे में पढ़ा था, आज के इस वीडियो में उसी को आगे बढ़ाएंगे जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है गाइस। सो अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना गाइस, और अपने दोस्तों के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बहुत गलत बात है, करिए और अपने डाउट्स पूछिए मेरे साथ ताकि उन पर भी वीडियोस बन सके। सो इंस्टाग्राम या youtube दोनों जगह आप डाउट पूछ सकते हैं। अब गाइस green revolution में हम लोगों ने लास्ट वीडियो में क्या देखा था? हम लोगों ने ये देखा था कि green revolution को पहले हिंदी में क्या कहते हैं, हरित क्रांति। हमारे देश में क्रांति आई थी गाइस 1966 में, ठीक है। ये ईयर याद रखना है क्योंकि वन मार्क के एमसीक्यूज में पूछा जाता है। हमने इसमें एच वाई वी सीड्स यूज़ करे थे। एच वाई वी बोले तो क्या फुल फॉर्म होती है इसकी, हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स, ठीक है। ये सीड्स यूज़ करे थे। इसके साथ साथ हमने फर्टिलाइज़र यूज़ करा था गाइस, यानी कि खाद यूज़ करी थी, इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड्स यूज़ करे थे, और मतलब पेस्टिसाइड्स वगैरह क्या होते हैं, कीटनाशक होते हैं, ठीक है, वो यूज़ करे। और इरिगेशन यानी कि पानी खूब चाहिए होता था इन सीड्स के लिए। तो हमारे देश में खेती भाई बहुत गुना होने लग गई थी। ये हम पढ़ चुके हैं, देख चुके हैं, जान चुके हैं। अब गाइस जो आज की इस वीडियो है इसमें क्या हुआ कि हमारे देश के इकोनॉमिस्ट जो थे, जो उस समय पर देश के इकोनॉमी के बारे में समय समय पर अपनी राय रखा करते थे, वो कुछ फेवर में थे और कुछ अनफेवर में थे। बट किस चीज़ के? Subsidies के। कहाँ गया भाई subsidies? Subsidies के। Subsidies क्या होती है गाइस? Subsidies होती है जब मार्केट रेट से सस्ता हम फार्मर्स को चीज़ें पहुंचाते हैं। फार्मर्स को कौन सी चीज़ें, जैसे कि seeds, fertiliser, insecticide, pesticide, market rate में जितने का है उससे सस्ता। जैसे फार्मर्स को बिजली जो होती है एग्रीकल्चर पर्पस के लिए बिजली सस्ती प्रोवाइड कराई जाती है ताकि भाई खेती का काम हो सके। इसी तरीके से गाइस बिजली जैसे सस्ती प्रोवाइड कराई जाती है उसी तरीके से ये भी चीज़ें सस्ती प्रोवाइड कराई जाती थी, तो उसे subsidies कहते थे, ठीक है। अब देखो कुछ तो इकोनॉमिस्ट जो थे ना आपस में लड़ पड़े। क्यों लड़ पड़े? ये जो स्माइली वाले हैं ना ये इकोनॉमिस्ट फेवर में थे, भाई किसानों को सस्ता सामान मिलना चाहिए। आज भी हमारे यहाँ पे किसान आंदोलन चल रहा है ना, किसान लोग हम लोगों के हक के लिए लड़ रहे हैं, राइट, कि भाई जो भी सिस्टम है गाइस। लेकिन वहाँ पर भी कुछ इकोनॉमिस्ट किसानों के फेवर में थे। क्या कहते थे वो? वो ये कहते थे कि भाई subsidies मिलनी चाहिए, सस्ते दामों पर किसानों को सामान मिलना चाहिए। लेकिन कुछ आ गए इकोनॉमिस्ट जो कि फेवर में नहीं थे, अगेंस्ट थे किसानों के। वो ये हैं जिनका मुंह टेढ़ा सा है, ठीक है, वो किसानों के फेवर में नहीं है। भाई हम किसानों के फेवर में, हम कहते हैं subsidies मिलनी चाहिए किसानों को। क्यों मिलनी चाहिए? तो उन्होंने तीन तर्क रखे। क्या रखा गाइस? पहले एग्रीकल्चर जो है वो सबसे ज़्यादा रिस्की बिजनेस माना जाता है क्योंकि पूरी की पूरी तरह वो हम मैनुअली सारा काम कर रहे होते हैं, बारिश पर डिपेंड था उस समय पर, पानी हमें ज़्यादा चाहिए था उस काम के लिए। तो वो ये कहते हैं कि एग्रीकल्चर बहुत ही रिस्की बिजनेस है, कभी बाढ़ आ जाती है, कभी सूखा पड़ जाता है, ख़राब हो जाता है सामान। तो उन्होंने कहा एग्रीकल्चर एक बहुत ज़्यादा रिस्की बिजनेस होता है, तो यहाँ पर वो बहुत तो पैसा कमा नहीं रहे, तो subsidies देनी ज़रूरी है। दूसरी चीज़ उन्होंने क्या कही, majority of farmers are very poor, जितने फार्मर्स ज़्यादातर गरीब होते हैं, तो अगर उन्हें आप सस्ते में दे भी रहे हो तो क्या, क्या बुरा कर रहे हो? सस्ते में अगर फार्मर्स को चीज़ें मिल रही है तो क्या बुरा कर रहे हो, क्योंकि ज़्यादातर फार्मर्स गरीब हैं, तो वो कहते हैं मिलना चाहिए उनको subsidies. थर्ड, उन्होंने कहा अगर आप फार्मर से subsidies छीन लोगे तो जो अमीर फार्मर है वो और अमीर हो जाएगा और गरीब फार्मर और गरीब हो जाएगा, that is called income inequality आ जाएगा। अमीरों के पास और पैसा होगा और गरीबों के पास कम पैसा होगा। क्यों? क्योंकि जो अफोर्ड कर पाएगा वही खरीदेगा और गरीब जो अफोर्ड नहीं कर सकता वो नहीं खरीदेगा। तो एटलीस्ट subsidies में फार्मर्स खरीद तो पा रहे हैं। तो ये तो थे हमारे वो इकोनॉमिस्ट जिन्होंने फेवर में बात बोली कि subsidies मिलनी चाहिए। लेकिन अब जो ये टेढ़े मुंह वाले फार्मर्स हैं ना, ये अगेंस्ट थे। क्यों अगेंस्ट थे? इन्होंने कहा भाई पर्पस हैज़ बीन सर्व्ड, आपका पर्पस था एच वाई वी सीड्स हमारे देश में किसानों को मिल जाए, वो मिल गए, बेनिफिट उठा लिया, पर्पस कंप्लीट हो गया, अब उनसे उनकी subsidies छीन लो और उनको जो मार्केट रेट है उस पर दो। तो भाई मैं तो इस बात से बिल्कुल सहमत नहीं हूँ। हाँ, अगर हमारे फार्मर्स भाई इतने सब अमीर लोग इतना पैसा कमाते हैं, अगर फार्मर्स को थोड़ा बेनिफिट हो जाए तो क्या दिक्कत है इन्हें, ठीक है। दूसरी चीज़, do not benefit the poor and small farmer but to fertilizer industries and prosperous farmers. इन्होंने कहा कि भाई इसका बेनिफिट ना फर्टिलाइजर इंडस्ट्रीज क्योंकि वो ज़्यादा बेच पा रही है तो उन्हें हो रहा है, या फिर जो प्रॉस्पेरस फार्मर्स है जिनके पास पैसा है उनको इसका बेनिफिट हो रहा है। एक्चुअल फार्मर्स जो हैं, जो गरीब है, जो टारगेट था हमारा, उनको नहीं हो पा रहा। तो इन्हों का ये तर्क था कि भाई जो बेनिफिट हमें जिन फार्मर्स को पहुंचाना था उन्हें तो मिल नहीं रहा, तो subsidies वापस ले लो, जो कि मुझे लगता है बिल्कुल गलत था। भाई अगर फार्मर्स को उनका बेनिफिट नहीं हो रहा तो आप ढूंढो क्यों नहीं हो रहा, आप पता लगाओ क्यों फार्मर्स को बेनिफिट नहीं मिल रहा। लेके तो फार्मर्स के लिए आए हो ना subsidies, तो नहीं मिल रहा, बोले subsidies ही छीन लो, तो भैया जिन्हें मिल रहा है उनसे क्यों छीन रहे हो। तो ये दो फा-, ये दो इन्होंने रीजंस लिखे जो कि मुझे नहीं लगता बिल्कुल सही है, लेकिन ये तीन रीजंस मैं फार्मर्स के साथ हूँ, तो मैं कहती हूँ subsidies मिलनी चाहिए थी। और जो ये इन्होंने लिखा बेकार है कि पर्पस सर्व हो गया तो subsidies वापस ले लो, या फिर पुअर फार्मर्स को बेनिफिट नहीं मिल रहा इसलिए वापस ले लो। तो ये गाइस डिबेट हुआ था आपस में इन दोनों के, ठीक है। तो अब आप फैसला करना कौन सही है कौन गलत है, और ज़रूर कमेंट के ज़रिए बताना कि आपको कौन से फार्मर्स के लिए आप subsidies के फेवर में हो या अगेंस्ट में हो। आई होप आपको ये चीज़ समझ आई होगी, और समझ आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें गाइस। Thank you.